नमस्कार and welcome to the trade talk podcast. दोस्तों, पिछले हफ्ते भी हमने मार्केट में कई उतार चढ़ाव देखे और उसका रीज़न यही है कि वर्ल्ड मार्केट्स में जो इवेंट चल रहे हैं उसमें से जो सबसे बड़ा इवेंट अभी जो सामने उभर के आ रहा है वो है रशिया और यूक्रेन का। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये टेंशन जो है वो दिन बर दिन बढ़ते जा रहा है और इनफैक्ट इस इवेंट में मुझे लगता है कि और भी थोड़ा वक्त लग सकता है इसे अनफोल्ड होने में। और इसी वजह से अगर आप देखेंगे तो जो यूएस में जो इंटरेस्ट रेट हाइक का जो एक इवेंट बना हुआ था और अपने मार्केट के लिए जो फरवरी महीने की जो एक एक्सपायरी थी, ये भी इवेंट उस इवेंट के सामने फीके पड़ रहे हैं। अगर ओवरऑल मार्केट की बात करें तो ये मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है और हमें लगता है कि और वॉलेटाइल रह सकता है और इसी वजह से मार्केट की जो जो एक्टिविटी है वो दोनों तरफ बढ़ती जा रही है। मार्केट या तो ज़ोर से गिर सकता है या तो शॉर्ट कवरिंग के पीछे बढ़ भी सकता है। ये प्रोबेबिलिटी जो है वो बढ़ती जा रही है और अगर इस प्रोबेबिलिटी को अगर टैकल करना है तो सबसे बढ़िया जो स्ट्रैटेजी होती है वो यही होती है कि आप छोटे ट्रेड लीजिए और अगर आप छोटे ट्रेड लेंगे तो आप मल्टीपल ट्रेड्स ले सकेंगे, क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल रहेगा तो किस डायरेक्शन में जाए एग्जैक्टली उसे बोलना मुश्किल हो जाता है और ऐसे केस में बड़े ट्रेड्स के साथ हम स्टक हो जाते हैं। तो हमें बड़े ट्रेड्स के साथ स्टक नहीं होना है। आप छोटे ट्रेड लीजिए, मल्टीपल ट्रेड्स लीजिए, तभी जाके आप इस प्रोबेबिलिटी को टैकल कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर वर्ल्ड मार्केट्स की बात करें तो आज वापस वर्ल्ड मार्केट्स वैसे न्यूट्रल टू डाउन चल रहे हैं। यूएस फ्यूचर्स थोड़े ऊपर आ गए हैं क्योंकि जो इवेंट है उसी के मद्देनज़र काफ़ी सारे न्यूज़ फ्लो बनते जा रहे हैं और इसी बेसिस पे मार्केट वॉलेटाइल हो रहा है। लेकिन यूएस मार्केट्स अगर आप देखें तो फ्राइडे के दिन पे काफ़ी नीचे बंद हुए थे और उसमें थोड़ा सुधार हमें देखने मिल रहा है फ्यूचर्स के बेसिस पे। और सिंगापुर निफ्टी लगभग 100 पॉइंट नीचे है और एशियन मार्केट्स भी फ्लैट टू न्यूट्रल टू नीचे की तरफ ही ट्रेड कर रहे हैं। अगर मेजर फैक्टर्स की बात करें तो वहाँ पे हमने थोड़ा सा सुधार देखा है। डॉलर इंडेक्स 96 के नीचे ट्रेड कर रहा है। 10 year bond yield is around 1.92 from 2.00। ये एक स्लाइटली पॉजिटिव है इमर्जिंग मार्केट्स के लिए और क्रूड भी 92-93 के करीब अटका हुआ है। साथ ही साथ अगर आप हमारे मार्केट्स की बात करें तो पिछले हफ्ते हमने काफ़ी उतार चढ़ाव देखा। इवेंचुअली मार्केट पिछले वीक के क्लोजिंग के बेसिस पे तो नीचे ही बंद हुआ, लेकिन लोअर लेवल से हमने काफ़ी अच्छी रिकवरी देखी थी। 16,800 के करीब काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिला था, जहां पे 200 दिन के एवरेज का सपोर्ट है। इस वीक में भी हमें लगता है कि 16,800 मार्केट के लिए वापस एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट के बेसिस पे काम करेगा।
लेकिन वेरी शॉर्ट टर्म में 17,200 यानी कि 17,200 के नीचे हमें वीकनेस देखने मिल सकती है। तब तक हमें लगता है कि 17,200 एंड 17,500 इसी रेंज में मार्केट ट्रेड करते हुए नज़र आ सकता है। बिलो 17,200 चांसेस ऑफ 17,050, 17,000 के लेवल्स को छूने की जो शक्यता है वो बढ़ जाएगी और जब तक 17,200 ना टूटे तब तक हमें लगता है कि मार्केट रेंज बाउंड हो सकता है। बैंक निफ्टी में भी 50 दिन का एवरेज और 200 डे सिंपल मूविंग के एवरेज के लेवल्स लगभग सैंतीस हज़ार, thirty seven thousand and thirty six thousand five hundred के करीब है और इसी वजह से हमें लगता है कि thirty six thousand five hundred and thirty eight thousand ये एक ट्रेडिंग रेंज रहेगी इस अपने मार्केट के लिए और इसी रेंज के अंदर बैंक निफ्टी हमें ट्रेड करते हुए नज़र आएगा। अड़तीस हज़ार के ऊपर ब्रेकआउट देखने मिल सकता है, thirty six thousand five hundred के नीचे वीकनेस देखने मिल सकता है, लेकिन ऑप्शन स्टैटिस्टिक्स के बेसिस पे thirty seven thousand, thirty six thousand five hundred के करीब काफ़ी बड़ा पुट राइटिंग है और निफ्टी में सत्रह हज़ार के करीब का पुट राइटिंग है। तो एक्सपायरी के आ, आ, सामने मार्केट इन लेवल्स को रिस्पेक्ट करते हुए नज़र आएगा। अगर हमें सेक्टर्स पे ध्यान देना है तो हम वापस कमोडिटीज़ पे यानी कि स्पेशली मेटल कंपनीज़ पे फोकस करेंगे। सीमेंट कंपनीज़ में वीकनेस है और साथ ही साथ हमें लगता है कि फाइनेंशियल्स और ऑटो कंपनीज़ में भी तेज़ी बन सकती है। अगर मार्केट में रिकवरी अगर है तो हमें कमोडिटीज़ यानी कि मेटल्स, फाइनेंशियल्स, साथ ही साथ ऑटो कंपनीज़ और कुछ एक कैपिटल गुड्स और इंफ्रा कंपनीज़ पे हमें फोकस करना पड़ेगा। दोस्तों, इसी के साथ मैं आप सभी से आज के लिए विदा लेता हूँ और आप सभी के लिए आज का दिन मंगलमय हो। Thank you and have a great day to all of you.